नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ultrasound के बारे में। बहुत बार पेशेंट्स आते हैं और हमसे पूछते हैं कि ultrasound क्या होता है, कितना एक्सपेंसिव होता है, इससे कोई दिक्कत तो नहीं होती, खाना खाने के बाद कराना चाहिए या पहले कराना चाहिए, ऐसे सब क्वेश्चंस। बेसिकली ultrasound जो है वो एक प्रोसीजर है जिसमें हम सोनोग्राम करते हैं। सोनोग्राम करते हैं मतलब हाई फ्रिक्वेंसी साउंड वेव्स को आपकी बॉडी में एंटर करा के विद अ प्रोब, यानी ultrasound मशीन के साथ जो प्रोब होता है उसके माध्यम से हाई फ्रिक्वेंसी साउंड वेव्स के थ्रू हम बॉडी के इंटरनल ऑर्गन्स की इमेज क्रिएट करते हैं और फिर उस इमेज को स्टडी करके ये जानते हैं कि बॉडी के अंदरूनी हिस्सों में क्या चल रहा है। तो इसी प्रोसीजर का नाम जो है वो ultrasound है, यानी अल्ट्रा अल्ट्रासोनोग्राम। ये ultrasound बॉडी के किसी भी अंग का किया जा सकता है। अलग-अलग अंगों के लिए किए जाने वाले ultrasound के लिए अलग-अलग नाम दिए गए हैं। जैसे अगर हम प्रेगनेंसी रिलेटेड किसी इशू को जानने के लिए ultrasound कराते हैं तो हम ultrasound लोअर एब्डोमेन यानी कि पेट के निचले हिस्से का ultrasound लिख कर देते हैं। अगर किसी को बहुत ज़्यादा फैटी है या कुछ ऐसा क्रिटिकल है जैसे सिस्ट है या कुछ और ऐसी दिक्कत है जो कि पर एब्डोमेन पेट के फैट की वजह से या कई बार गैस की वजह से या अदर इंटेस्टाइन्स के अंदर बहुत ज़्यादा फीकल मैटर रहे तो उन वजहों से अगर स्टमक से चीज़ें नहीं दिखती हैं और हमें बहुत ज़्यादा क्लैरिटी चाहिए हो तो हम टीवीएस यानी ट्रांस वेजाइनल स्कैन भी करते हैं। अगर आप लोअर एब्डोमेन अल्ट्रासाउंड्स कर रहे हो यानी गायनेकोलॉजी या ऑप्स से रिलेटेड किसी चीज़ के लिए ultrasound अगर आप करा रहे हैं तो आपको ultrasound खाना खाने के बाद भी करा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है, खाली पेट होने की ज़रूरत नहीं होती है। टीवीएस ultrasound यानी ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी के लिए यूरिन होल्ड करने की भी ज़रूरत नहीं होती है, यानी कि जो डॉक्टर्स बोलते हैं कि पेशाब होल्ड करके ultrasound होगा उसकी भी ज़रूरत नहीं होती है, यूरिन पास कर कर टीवीएस ultrasound किया जाता है। अब बात करते हैं ultrasound से होने वाले हार्म्स की। तो बेसिकली ultrasound से एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। इनफैक्ट अल्ट्रासाउंड्स प्रेगनेंसी में भी सबसे ज़्यादा प्रेफर्ड होते हैं। उस समय पर बच्चे के हर ऑर्गन को जानने के लिए, उसके अंदर कोई अबनॉर्मलिटी नहीं है, बच्चे के हार्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओवरऑल बॉडी ऑर्गन डेवलपमेंट जो बच्चे की हो रही है उसमें कहीं पर भी कोई भी दिक्कत है या नहीं वो जानने के लिए हम प्रेगनेंसी में भी अल्ट्रासाउंड्स करवाते हैं। तो ये हाई फ्रिक्वेंसी साउंड वेव्स पूरी तरह से सेफ रहती हैं, आपको किसी तरीके का हार्म नहीं करती हैं।
नेक्स्ट आता है कितनी फ्रिक्वेंटली ultrasound कराएं कि ज़्यादा कराने से कोई दिक्कत ना हो। Ultrasound आप हफ्ते में एक बार भी करा सकते हो, महीने में एक बार भी करा सकते हो, आपके डॉक्टर्स आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से बताते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको बेस्ट समझाने के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं, कई बार आपने सुना होगा प्रेगनेंसी में आखिरी महीनों में बच्चे के अराउंड जो पानी है वो कम हो जाता है, तो उसको जज करने के लिए हर हफ्ते, कई बार हफ्ते में दो बार भी ultrasound कराया जाता है। तो आप ये समझ सकते हैं कि अगर किसी प्रेग्नेंट लेडी को आप हफ्ते में दो बार ultrasound करा सकते हो और वो ना बच्चे को नुकसान कर रहा है ना माँ को, तो ultrasound कितना सेफ प्रोसीजर रहता होगा। नेक्स्ट इज ultrasound में खर्चा कितना आता है। नॉर्मल ultrasound आप कहीं से भी कराएंगे तो अगर पर एब्डोमेन ultrasound यानी कि पूरे पेट का ultrasound, तो वो हज़ार से दो हज़ार बीच का हो सकता है। एरिया टू एरिया वेरी करता है। यूट्रस का लोअर एब्डोमेन का ultrasound हज़ार से दो सत्रह सौ तक अठारह सौ तक के बीच का भी हो सकता है। ट्रांसवेजाइनल ultrasound के कई बार चार्जेस ज़्यादा लगते हैं, तो अंदाजन हज़ार से दो हज़ार के बीच में ultrasound हो जाता है। प्रेगनेंसी के रिलेटेड जो अल्ट्रासाउंड्स होते हैं उसमें जो लेवल टू स्कैन या लेवल वन स्कैन्स होते हैं, दीज आर कॉस्टलियर. कई बार डॉपलर स्कैन्स करे जाते हैं, वो भी कॉस्टली होते हैं। तो ultrasound के स्कैन्स की कॉस्ट वेरी कर सकती है रिक्वायरमेंट के बेसिस पे। तो उम्मीद करते हैं ultrasound से रिलेटेड आपकी जो भी क्वेरीज हैं वो आज मैंने सॉल्व की होंगी, और अगर फिर भी कुछ ऐसा है जो आप ultrasound के बारे में जानना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए, हम कोशिश करेंगे कि हम सब क्वेश्चंस के आंसर्स दे पाएँ। तब तक के लिए आप Aasha Ayurveda से जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे तीन सेंटर्स हैं, दिल्ली, मुंबई एंड लखनऊ। आप हमारे किसी भी सेंटर पर कांटेक्ट कर सकते हैं अपनी गायनी और ऑब्स से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद।